आणि हेस म्यूजिक आपल्या कड़े रीक्रियेट के लगेले बरक आया, स्पेशली फिल्म साथी संतोष मुएकर हैनी ते केलेला आहे, तचानता मिनाय मान के अन्वेशा हैनी ते गायलेला सुध्धा आहे पर असा हा एक अत्यंता आगणा वेगणा और खूब छान प्रहतना अपल्या सगयांचा समोर यहना रहे और सगयात महत्वा समझे जो इंडिया चा पहिला डांसिंग सूपरस्टार आहे, पहिला आक्शिन हीरो है, पहिला डांस हीरो आहे अर्था तस भगवान दादा हैंची आता है एक सॉलिड एंट्री होना रहे, तेवा भगवान दादान साथी जो दाट आया मैं भगवान आबाची पालव घर के लोग मुझे भगवान कहते थे और आप लोगों के प्यार ने मुझे भगवान दादा बना दिया हाँ वही भगवान दादा जिसने पहली बार हिंदुस्तानी फिल्म में फिस्ट फाइटिंग लाई वही भगवान दादा जिसे आपने स्टंट हीरो बना दिया वही भगवान दादा जिसकी हर स्टंट फिल्म सुपर हीट हुई बाबुराओं के साथ अखाडे में जाते जाते कब फिल्म लाइन में आप पहुंचा मुझे पता ही नहीं चला 1930 में 1930 में पहली बार मैंने मुझ निकाली थी कैमेरे के लिए 60 साल उसे बढ़ने ने दिया आप लोगों के लिए आपको खुश जो रखना था सी राम चंद्र सी राम चंद्र मेरा बहुत करीबी दोस्त था मैं स्टंड फिल्म का हीरो प्रोडूसर डिरेक्टर होने के बावजूद भी उसने मेरे हर फिल्म को संगीत दिया राज कपूर हाँ वही राज कपूर जिसे आप लोग शोमेन कहते थे हो भी मेरा बहुत करीबी दोस्त था मुझे कभी-कभी मजाग से कहता था भगवान तुम्हारी स्टाइल सोशल फिल्म में ले आओ सोशल फिल्म बनाओ नए तो एक दिन मैं तुम्हारी स्टाइल सोशल फिल्म में ले आओंगा फिर न कहना राज ने मेरी स्टाइल चुराई मैंने बनाई मैंने अलबेला बनाई मेरी पहली सोशल फिल्म ग्यारा गाने थे उसमें अलग-अलग रंग के अलग-अलग ढंग के आप लोगों ने तो सुने होंगे शोला जो भढ़के भोली सूरत दिल के खोटे शाम ढ़ले खिरकी तले बहुत हिट हुए गाने फिल्म में बहुत चले बहुत खूब चले सिर्फ आपके वजह से चली मैं राज को धन्यवाद देता हूँ उसके बाद भी मैंने बहुत सारी सोशल फिल्में की वो हिट हुई आपके वजह से हुई आपके प्यार के वजह से हुई आप लोगों ने मुझे बहुत कुछ दिया सिर्फ एक बात से नाराज हूँ मेरे बुढ़ापे में मेरे बारे में बहुत गलत चलत बुला गया वो सोटका सही नहीं था सेवन शेवर लेकार आशा स्टूडियो बहुत सारी प्रॉपरटी इतना सब होने के बावजूद मैं शिंदेवाडी में लल्लू भाय में में रहता था क्योंकि वो मेरे दिल से नहीं गया था यहीं सच है बाकि सब जूट आज भी मैं उसी लल्लू भाय मेंशन की तरफ जा रहा था शिंदेवाडी में उसी वक्त मुझे मेरे ही गाने की धुन सुनाई दी उसी धुन को पकड़ते पकड़ते मैं यहां आप पहुचा तब मुझे पता चला कि किसी ने मेरे जीवन के उपर मराथी फिल्म बनाई है एक अलबेला मैं भार्ट चांगलवाटला में त्या दिखदर चकाला भेटलो शेखर सर्तांडेल उसने मुझे नहीं पहचाना करन मी प्रोडूसर मोनिश बाबरे चा रुपात हो तो कि मया मोशन फिल्म जानी मंगलमूर्थी फिल्म्स हाँ एक अलबेला सिनेमा प्रेजेंट करते है मैं बहुत कुश हुआ आज अगर राज और अन्ना होता तो उनकी आखे भराती मी तुम्चा जास्तवेल घेनार नाई करन माझा गान्यांचा अनन्द तुम्हाला ग्याईचा है में गजाने जाता छ Precis. जाता फकर एकस गोष्ण सांगाँ तुम्हाजोंए तुम्हाजऊ बन्नी तुम्हापंजोंए जा उपध्धते माझ है अलभाली आश्रवाद दिले होते तुम्हाश्रवद्दी तुम्हाश्रवादे है या एक अलभालरा होते मला परानंद वाते धन्यवाद झाल भाई आल कि अच्टरी पेस्टारी साग्ट गार्थ फ्ली तो है। ऑस्टो एग ईगडुनों और साग्साख़ तरह बीज्वोश समोर पयाशक refers भिल्कुल बीज़ करने में हम लोग माहिर है सिर्फ पोस करने में आप म्यूजिक इमाजन कीजिए अनकेन काई नमस्कार नमस्कार विद्याची एक गोश्ट नहीं अए लिए अन्यवाद थैंक्यू खुब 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 स्वागत मना पाशन स्वागत विद्याची एक दाट आट आया थैंक्यू मेरी तु समझ में और एक तुम्चा या लोभस वाईन रूप पाहवत रावा का तुम्चा सुन्दे डांस बगावा का तुम्चा acting mantra मुगधा आवा एक दाव गोड्याची रिपाट एह और प्रेण स्ट ऐवं प्रेण मंगेश का यह दादा वह दादा आपकर आपकर मंगेश है आपके सिगनेचर के बारे में सुना बहुत था अब देख लिया पर एक और बार देखना चाहती है कि अटाम आजा तक नाई इतने नजदीक से is a treat अरे मीतर काम के ले लग्यस मितरा तुफार लग्यस आई रिवी यूँ और बिद्या जी है तो मैं चाहती हो कि जो हमारा मोशन पिक्चर है उसका अन्वेलिंग आप ही से हो आप ही करें घेंचा हस्ते आप एंड मोशन पिक्चर आदी अन्वेलिंग कर हुए मैं आपको एक रिमोट दूँगी ठीक है और हमेशा लड़कियों के हाथ में रिमोट होता है यह आप जिन्दगी में बहुत जल्दी समझ गई बहुत अच्छी बात है So one two three count देंगे हमारे मीडिया आपको प्लीज रिमोट प्लीज और उसके साथ ही हम अपना मोशन पिक्चर का अन्वेलिंग करेंगे Count प्लीज लोकाई फोटो काड़ोंगे आशी संधी पुना यहां नई मैनम पुड़े यां पुड़े यां आयूशा थियोगा पुड़े यू आया थियोगा गोटो फोटो थेलो हो यहां है ईयोगा है थेयोगा अौके आता हुआ है नष्म लिटमक्राशी थोड़े श्रकापगा मालना रहूँ Okay, she understands each and every bit of Marathi बरक आसा सम्जूना कि तरना के कड़त नहीं है सब्सक्राइब तो मैं बोलू पन शक्ते Oh my God! पन बोलना नहीं बाख लिए Marathi actresses को complex हो जाएगा इसी लिए Oh my God! Superb, superb, what an answer Okay तो ती भी सर्ली स्काइब चाहिए नहीं नहीं मादम है ते नहीं तुलम हंटला नहीं कि काई बोलू और काई नहीं आसा साल है First of all I want to ask which is a very typical question but we want to know about this How's your experience? मैं Hi Kunal मैं हमेशा से एक Marathi film करना चाहती थी क्यूंकि मैं मुंबाइची लार्किया है Is that right? एक इसम शंबर टके So, मैं यहीं पैदा हुई, यहीं बड़ी हुई तो, obviously, मैं, you know, Marathi films देखती आ रही हूँ Culture से बहुत अच्छी तरह वाकिफ हूँ तो मेरी इच्छा थी और Vidyadar Bhattay जो है इस film के make-up director है और बहुत, बहुत respected make-up artist है पूरे इंडिया में अरे विद्यादर है, तैंचो साथी जूर्दाट आया मैंने अपने करियर की शुरुआत इनके साथ की और कुछ वक्त बाद उन्होंने श्रेयस को मेरे हवाले सौंप दिया श्रेयस जो उनके असिस्टेंट हुआ करते थे पर अब दस साल से श्रेयस मेरे साथ है तो पर हमारा रिष्टा छूटा ने हर संक्रांत को उनके यहां से मेरे लिए तिल के लड़ू आते हैं जरूर और विद्यादर ने मुझे फोन किया और कहा कि उन्होंने एक आद मराठी फिल्में प्रोड्यूस की थी तो मैं उनसे कहती रहती थी कि कोई अच्छी सब्जेक्ट अच्छा सब्जेक्ट अगर आप लेके आओ तो आप प्रोड्यूस करो और मैं मराठी फिल्म करूंगी तो उन्होंने फोन किया और कहा कि अच्छा ये फिल्म मैं प्रोड्यूस नहीं कर रहा हूं पर और ये एक बहुत खास फिल्म है, भगवान दादा पर बायोपिक बन रही है, और इसमें हम अलबेला फिल्म को रीक्रियेट कर रहे हैं, तो गीता बाली जी के लिए हम आपके बारे में सोच रहे थे क्या आप स्पेशल अप्यरेंस करोगे, तो आपको क्या लगता है, मैंने क और फिर मंगेश थे मिली, तो लगा कि ये बहुत अच्छा सेट अप है, बहुत इमांदारी से एक फिल्म बनानी की ये कोशिश कर रहे हैं, और मेरे लिए तो चार चान लग गए, मतलब मराथी फिल्म और वो भी गीता बाली जी के रोल में, तो मैं बहुत ज्यादा टोक ना है, टोक लीजी, बहुत अच्छा लग रहा है, कि अगर देखा जाए, तो हिस्टी रिपीट्स, जैसे कि तब हुआ था, कि 1951 में, कि गीता जी इतनी बड़ी सूपस्टार थी, और बगवान दादा ता उबहर रहे थे, और उन्होंने ये नहीं सोचा कि मैं किसी न मैं माराथी फिल्म करूँ, and there couldn't have been a first, better first Marathi film for me, और मंगेश की कुछ फोटो मैंने देखे, as भगवान दादा, और मैंने का, या तो ये आदमी बिलकुल उनकी तरह दिखते हैं, या फिर मेकाप का चमतकार है, और फिर रिहरसल के रिए मैं गई, गाने के, तो मैंने रिहरस इंटर किया, वहाँ ये खड़े थे, मैंने politely smile किया, और मैं अंदर चली गई, मुझे लगा कोई होंगे वहाँ के, क्योंकी, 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 जिस मंगेश देसाय को मैंने फोटो में देखे, वो मंगेश देसाय, और भगवान दादा जो बने है, वो बिलकुल अलग है तो मैं फिर वो अंदर आया और इंटर्डूस किया अपने आपका, और मैं तो चौंग कही, मैंने का, oh my god, you know, पहले तो make-up and costumes उस सब का तो असर है, पर as an artist जो मंगेश ने किया, you know, वो body language अपनाने के लिए, I was like, hats off, और मुझे और भी ज्यादा खुशी हुई कि मैं ये फ particular role के लिए आपको कुछ खास तयारिया करनी पड़ी, actually, आपको ये सवाल उनसे पूछना चाहिए, कि मैं तो special occurrence में, हाँ मैंने गाने देखे, actually, अलवेला के सारे गाने मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, पर शाम ढले, खिरकी तले, बहुत मेरा फेवरिट गाना रहा है, जब शेकर जी और मुनिश जी घर पे आये थे, तो मैंने उनसे कहा कि, अच्छा, ये गाना शूट नहीं कर रहे हम, तो देवा, actually, उनका प्लान नहीं था, पर वरी स्वीटली एक मॉन्टाज में वो भी डाल दिया उन्होंने, so thank you very much for that, तो मैंने सिर्फ गाने देखे, क्य तो मैंने अपनाने की कोशिश की है, I hope मैं successful रही हूँ. बहुत अच्छा लग रहा है कि आपने एक special experience हमारी लिए मराठी फिल्म में किया है, और आप अभी वैसी ही लग रहे हैं, मतलब गीता जी ही लग रहे हो, और बहुत अच्छा लग रहा है आपके साथ काम करते बाग, या बात करते बाग. Thank you, thank you. Mangish, उड़क अउतुक के लए तैनी तुझा कि तुझा भगवान जी स्वाटलास, भगवान दादा स्वाटलास, तर सग्यान से डोले आता तुझा केले लागले, खुब मोठी जवाबदार यालिया करे तुझा वर? सग्याता दीतर मला सवाटता की, जो मराठी मानुस होता हिंदी देला याणि अपला नाव कमोल, हिंदी इंडस्ट्री चा बाच्छा जाला, त्या भगवान नां चा रोल मला करा मिलाला है माचा खूप मी भाग्या समझतो, कर आशी संदी खूप कमी नटान चायूशा देत आशी संदी माला शेखर सरन ने देली कि मया मोशन फिल्म से मोनिज बाबरे ने देली आशी प्रेजेंट करता है मंगल मूर्ती, एक्सपरियांस प्रोडक्शन हाऊस, आशी जा मंगेशला भगवान दादा केलते विद्ध्या दादा, मैं आथा विद्ध्या मैनम असा मनाल अशी जाएल, प्रत्यक नटाला सा वाट दसत कि आपने आउश्या मदे आपन कहितेरी खिती जा पली कडे करावा, निहमी पेक्षा वेगल करावा, यानि ते निहमी पेक्षा वेगल करने आच ताकद कि आपाडबल माला बगवान दानने दिला, दुरदेवाची गोश्ट शिवाय काही ही नाही, तो माझा और एक दोल पद्धी ची जबाबदरी होती, कि एक तर हा रोल हन्रेड परसेंट करेक्ट कसा करता हील, और दुसरी गोश्ट, जया निर्मा तेनी मला निवडल है, तया निर्मा तेला चार लोक है बोल लेने बाईत कि इसको लिए आयार, त जबाबदरी होती और माझा बाजो निपन होती, मुझा मी अलबला हा सिनिमा अभ्यास हला गेतला, और तयाचा अभ्यास करता करता, बगवांदान चा अशिरवाद, तयाचा अत्मा माझा असपास कुटे तरी फिरत होता, करन बर्याच अपिक्षित नसलेले गोश्टी मी शिकलु है, मला योड़ा ही डांस येत नहुता, तया स्टैनली अभार मानले बाईजेत, करन तयानी जबाबदरी गेतली नस्ती तो मी ओड़ा चांगलान रूत्य करू शकुलो नस्तो, और मला सगलात अनन्द तेमा जाला होता, जमा विद्धय जिननी या सिरी माल होकार दिला होता, मला ये स्वपना तहीं वाटतन नहुता, मला शेकर सरनी दुन्दा दिन दा संगलार, तया फाइनल जाला होता, तुमी मला शुटिंग जिशे सांगन आरे नाई, तैंचा देस्ट से प्रॉब्लम है जरा मंगेश, तर अपन जरा दुसरे मूली ला गीता बाली रोल लांडले, पड़ मी पहला दिवशी, पहलात सिक्वेंस हमसा एका गाने चा तुकड़े चा होता, तैंचा दिवशी विद्धाजीन बगीत लग, और मंटत नकी, स्वपन कुठे तरी प्रत्यक्षा देता दसा जाले, तशा कारण सांग तुमी आज, मैं आपके सामने बोलता हूं, जिन्दगी की जब शुरुवात की मैंने, एक्टिंग जब स्टार्ट की, उस वक्त मैंने तेजा तेरा बार देखी थी, और मुझे ऐसे लगता था कि माधूरी दिख्षित के साथ मुझे काम करना है, वो तो नहीं हुआ, कुछ साल गया है, मैं मुंबई में आया, और मेरे घर के सामने एक ब्रीज है, ब्रीज के वहां एक होर्डिंग लगा था, जिसके उपर रंका ज्वेलर्स की एड है थी, और उसमें आपका फोटो था, और उसके पहले कुछ दिन पहले माने कहानी देखी थी, तो कहानी फिल्म देखने के बाद बोला, माधूर आणी दिख्षित क्यों मिया विद्या भालन, या दोवन पैकी कोणों पर काम करला मिलाला, तर मी आउरंगा बाद वर में इत्या आलो है, ते सार्थकी लागला, आणी देवानी माजी ही प्रार्थना आएक ली, आणी एक अलबेला मदे माजा बरोबर विद्या मेडम आहे तुमे ते पहता है, तुमे ते पहता है, थान्क यू वेरे मच, अध्या अजूनेक यूसपी मजे गानी या चितरपठाची गानी भारस गाजले लिया है तानी थी पुन्दा आपन रीक्रेट के लिया, तो त्या गानें नुषे ही काय संक्षिल आणी एक अगाद आणी आ संगने पेक्षा ती गानी आपन जर बगित ली तर मला सवाट तो फर आनन्द होई पुना तुमी तया कालात नवीन भगवान दादान गीता बाली वर गेले सरकतु मलवाटेल आपन गानी भगवया आप सब बताएगे कैसा लग रहा है थान्क यू मैं बहुत नर्वस थी देखते वक्त क्यूंकी हाइसर बिकुस पहली बार देखा अपकॉस और मुझे पता है कि मैं गीता जी की तरह बुलकुल नहीं दिखती तो कोशिश किया मैंने उनके तरह दिखने की उनके तरह आक्ट करने की उनके एक्सप्रेशन जैसे वो हाथ हिलाती थी वो सब करने की पर I hope I've done it at least decently 100% Thank you थाना बहुत मज़दाग है है ना मजाया ना वी पन पहलेंदा सबगित ले आप ऑफ्स्रीन अच्छी आच्छर नहीं है सबको पता चाज़ गया कि आप जूट गोड़ा नहीं मी खरज पहलेंदा बगितले मी इंचा सतत मागे लाग लोगतों कि मला दाखवा गाणी दाखवा शिनेमा दाखवा पने दाखवताच नहीं होते सबको गया दाखवा ने मला धक्का दिला है मैं युदा जगला करना है लुदा नसर मों पन करीयर करें आ रखतने हैं पहले कैसे ड्ग्ब्सकाति थे देखनाए किसे ड्ग्गा भी अज एले कैसे ड्ग्लमुर्था बस इतना ही श्यां पिक्चर उन्हीं ग्रडी पाडवर दिलेला है, तास बरोबर. Krish आहिर जो नव्याद अमासा एक वेगड़ विजिन असलेला, अमसा सग्यांद सा लाड़का प्रिद्यूसर आहे. आपता परन्त हैंनी लाइफ हो तो ऐसी अपने गुड़ू रंगीला, असे बरेसे हिंदी चित्रपट दिले, माराथी चित्रपटान मदे बदार पन केलते मंचे दगडी चार या चित्रपटा पसुन, जो ब्लॉकबस्टर होता, और खृष जी आणि यहन नवी नकीस विचारेचा, कि तो पन एक बायोपिक होता, और हां सुधा एक बायोपिक है, तुम्सा दूसरा माराथी चित्रपट तब आप योगा योगा है कि तुम्ही आशा प्रकारे, नवीन पीडी ला काइतरी वेगड़ो देनाचा ठरोले, जोगा योगा-योगा सा नस्तो पन प्रतेक सिनेमा लाइक जीवस्तो, आणि ते आपले सगला काम करूंग यताशा, आणि आशा प्रकारे, यानि अशी लो तो बात बॉलिवूद इस नहीं, तो होलिवूद सुधा तो मराथी मधे आंट अंट या तो इन्डिया मधे अपला क्रिश्नी डिस्टिबिउट के लिए त्या साथ ही एक दा जोर दात आया तर फक्त बॉलिवूद इस नहीं, तो हॉलिवूद सुधा तो मराथी मधे आंट या त्या साथ ही खुब-खुब शुभेच्छा आणि तसस अपले आता, दुसरे प्रिद्यूसर जे अपले से लाड़के तैनी तीन वर्ष या फिल्म वर्ती काम के लिला है, रिसर्च के लि वोड़ा मोठा सुपर स्टार वर्ती एक फिल्म बनावना ही कल्पना तुमाना सुच्छी तया तुम्ही अभ्यास के लाथ? टीन वर्ष लागले या जर्नी ला तीन वर्ष तामाला बरस रिसर्च काम करने सी शंति पन्याली या जर्नीम अदे बरेश और थाड़ी निर्मान सले ये पार पालना तले अले वह भॉवान दारन चीच्छा देल किंग भुष आशिर सेल की सगे जे विगना होले आप आप विद्धा तर बथे सेंगे मेकप अर्टिस में तैने चमोले इनद़ी बनाफ दो बस्वाद तर्ट हमें आगीश चुछा लागिए विद्धा विद्धा बालम अमाल मेले तो एक चाहिए अजुन मोठा काय हूशक्त या फ्लिम साथी आपके साणी कैप्टन आप देशिफ अर्था अपले सगेंट से लाड़के डिरेक्टर शेकर सर्तांडेल यान अभी बंचा वारती आवनपृत करती खूब मोठी जवाबदारी तेनी पहलेली आहे और तेनी मले साइनले माला फक्त दोन शब्द विद्याजीन विषयी बोला तुम्हे बक्ते आते जे शोट्स विद्याबलन विषयी मला एक वेगला सांगेचा ते मजया साइ कि नरेशन जालें तर तेनी रोल गितला एक विश्वास देखदर्शका वर दाख़ा लगतो सग्ड़ात मोठा आमचा भग्का माधा रस्तो तो मैंजे आर्टिस्स आमचा पार सुन्दर है चोटी शी आगास्ते ना बिट्विन दे लाइस मनतात मंगिस्टा आहिस्टे चात माहिया तो चालू हो तो तेचा विद्धे जनी चोट्या चोट्या मोमेंट्स सोनक इला है था सिनमा मदे एक गोश्टा आन्खियक संगतो बहुत एक सगल्या स्टेट आवर्स कंपेटिशन कि उमा गोव्मेंट्चा कंपेटिशन मदे बॉलीवोड से बरेच नत नहीं संगता आई विश वन दे इफ गट आवर नाइस स्क्रिप्ट आए विल तुन्दान तु दुन्दान तु दुन्दान नहीं कोणी ही कधी आला नहीं क्यारेक्टर कोणी केला नहीं विद्या जिननी मराथी इंडस्ट्री में यह उन क्यारेक्टर केला हां मराथी सिनेमाचा एक मोठा गवरव है मी खुब भाग्यवान आहे विद्या जिन्चा हेजे पावल है उद्या बहुत एक बरेच हिंदितले आर्टिस्ट रोल करतील प साग्यारेक्टे जाविद्या साग्याथ साग्यान एक सवार्ण हों तर्फ में तर्फ मंगल मुरति फिल्म्स प्रोडूसर मुड़ाकान सब्स्य असे बैक बॉर्ण बढ़ी सगर्ण साग्या करती है आच जिन्च नीवडान संखेन अला वह उनिसाग्या बनतु Thank you so much. मांचा वर्ति आमंत्रित करते. आणि, definitely माला आटो almost आपन सगा इथे cover के लिला आए. तुम्ही हैं चा फोटो गेवु शकता आणि groupbytes सु शकता. यहां चामधे. विदे सर अपने डियोपी आ है तैंचा शीवे पूर्ण हो शकत नहीं जैंचा दोयान निहां सिरे मापन बगणा रहा हो ते उदे सर तैंचा साथी जोर दार आणि भट्टे सर तुम्चा शीवे पूर्ण हो शकत नहीं हा कारे करम अन mean ऑनवेशा जोन सहर टील सेएज अनिमल्स उदे सकते स्टेटां के नी मंत्रे आहे तैने ही गाड़ी मंटली आहे मेरे सर यानन तक ग्रूप बाइट हो तेल फोड़ना हाए माइक मी यासा केना माइक नेती है तुम्हाला जे विचार है से तो तुम्ही लोकराट लोकर तेला विचारू शक्त तो तो थोड़े वक्त के बाद कुछ करती हूँ तेन अपरूप्टिय तो थो तो थिस अग्वाट ऑन की लिचारी या याड बैट विचारी Do wa तुम्हाट विचार्ट या कुछ। you know the star you see me recreating her songs so I don't think it's a biopic but yes I do get drawn towards real life stories which is why the Bhagawan Dada biopic also interested me would you like to do a Gita Bali biopic in the future of course I love it but I'll have to put in a lot more work to look like her Vitya you had done earlier dirty picture and now you're doing this biopic very interesting observation I got you had neither met Smita earlier, Silk Smita nor have you met Gita Bali so was it very tough to recreate these characters without even having met them even once no like I said you know in the case of Silk Smita I had to use my imagination to play Gita Bali ji you know I just had to watch her videos because we were creating bits from the film Al Bela and two scenes outside of that so I've tried to imbibe some mannerisms of her in the dancing portions especially but it is I think in a way easier when you don't know the person when you know the person you don't know what all to pick up hi Vidya this is mimi here hi Vidya were you nervous while you know you had to recreate the dance for you know three songs of Gita ji was there anything that of course because you know she played with her she played with her face with her eyes with her hands her fingers spoke so much most of the shots are yeah wrist she used her wrist yes beautifully and most of the shots are close up so what I realized is that there's not so much body the body is very hulka but the hands the eyes the smile all of that is what was really her charm so I wasn't so nervous about the dance but yes expressions are a form of dance so I tried to focus on that Stanley the choreographer was also constantly saying no not Vidya Balan Gita Bali Gita Bali Gita Bali so you know that helped Vidya hi hi as a matter of fact I'm going to Gateway of India where you know they'll be doing I'll be doing a chat with them from Gateway of India so I am going to be there but this film is I want to share a little anecdote with y'all you know my husband Siddharth has a lot of film posters old film posters it's his passion he collects he has almost 60-70 posters toh sab ek saad toh nahi laga sakte hum rotate karte rehte change karte rehte but jab se meri shadi hui hai ek poster meinne badla nahi hai aur wo hai albela ka so I feel it has some also the fact that Bhagwan Dada is supposed to have learnt dance from Siddharth's grandfather Sam Aaron which is his mother's father he was a pioneer in bringing all the western forms of dance to India you know I think I was just meant to do this there are things which are beyond you and this is definitely one of them I have a question I have to ask you I have to ask you Bhagwan Dada biopic currently is your name I have to ask you Bhagwan Dada is a great question I have to learn about the film institute I have to tell students about Bhagwan Dada how we I have to talk about middle class and I have to talk about the middle class and I have to talk about the film all of the sudden what is the doctor Monish Babarish is a producer who is in the film I have to talk about the film and we have to talk about the film and we have to talk about the film and we have to talk about it so we can talk about it how could I have to talk about please Bhagwan Dada is a little bit and I will start so I can try and I will tell you and I will say that we have to talk about the opportunities My question is from both producers कर दो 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 आफ दो दो आफ जाले पर दो पूसर ना दूसरी कर पोचा है तरहना दो प्रशन संपुन गया आड़ी मंगेशला खूब आपन प्रशन विचारे चेट तचा वदल बड़ा शागोश्टी तुम्हा जानून गेचा तब प्लीज विद्या जिन लिए जिए क रस पर वाल था प्लीज इस अडना कोई अप्लेश विद्या जी कि टेक्न प्रशन पूछना चाती हूं आप लोगो ने कैसे मान लिया कि गीता बाली और भगवान दादा तर्फ मराथी इंडस्री के लिए है ये फिल्म जो भगवान दादा है वो हमारे बॉलिवूड के भी उतने ही बड़े सूपरस्टार हैं, तो इसको हिंदी में क्यों नहीं बनाया गया, क्योंकि विद्या जी भी थी और इतना अच्छी कास्टिंग और इतनी अच्छी इवन मेकिंग, इवन जो डिरेक्शन है वो भी बहुत अच्छा था, तो क्यों नहीं आ यह था, प्लान था, महरती फिल्म बनाएंगे बिकास्ट बगाँ था इतसल फिल्म नहीं को मालूम नहीं था, विद्या जी इसे इतने बड़े अक्टर अम लो के पास रिलने वाले थे, अ था, था था, अधिन की लिए य। इस नहीं लिए, आप सा रार्या नहीं आपने व पार्ट फेपल, कंट्री, रिलिजिन, सब देख सकते हैं फिल्म को, आपका लड़का भी इससे जोड रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? बहुत ही अच्छा अनुगाव है, इन फाक्ट जैसे मोनेश जी ने भी कहा है, पार्ट जैसे मराथि इंडेस्ट्री बहुत बढ़ रहा है, इन उस्पेशली क्लिया कि क्या गप्रोड रहा है, इन फिल्म एक्रटु अनुग् भी क्या भी युद्वी सरों एक उप्रोड आपकस प्रवर्ड इंडेयरे श्बिकिन मेहाथ से लिए थल्म एक्रणु उपनाने इतनी बाहर जाके देखते हैं, जैसे मेरे ड्राइवर भी जाजा के तीन चार बाहर जाके एक इक इक इन्वा बहुत खुशी से देखते है, तो I think Marathi cinema ये एक मेव एंटेटेइन्मेंट है, Marathi मानुस के लिए. And Vidya, one question to you, as the director said that, I mean, the Bollywood stars, actors keep saying that we will do Marathi film and blah blah blah, but they have never done, you've done it. But myself, I hope all the good Marathi scripts come to me. Yeah. Yeah. No, I think, you know, the yesteryear stars were probably, I don't know, we've heard a lot of stories. about the yesteryear stars, a lot of such stories, which is very disheartening, but I don't think it's a phenomenon very unique to Hindi cinema or Indian cinema. It happens the world over, it's very unfortunate, but I just hope now that all of us invest well, so that we're taken care of when we're, you know, probably in the later years of our lives. Hello, hello. Last question for Vidya. Hello, yeah, yeah. Sorry, sorry to cut you short. Last question for Vidya, please. Yeah, yeah. My question, Gita Ji, question for you. Yeah, you're looking at your Gita Ji there. Yeah. My question is to you is like, as Shekhar Tandil sir told that Bollywood actor, actors, they say that, I will love to work in Marathi movies. And you got as a guest appearance. Would you love to do an entire mainstream Marathi movie? Absolutely. I'm, you know, I'm looking for the right kind of script. I've been offered a few films, but for some reason they didn't work out either. I didn't like the script or something or the other. I'm also doing a Malayalam film, a biopic on the poetess Kamala Das. I'm a greedy actor. Jahaan mujhe achha role melega, mein jaungi. Would you love to do a Maharashtan role? Because you'd be doing a… Of course. Of course. But uske liye, meri Marathi baut sudhaarni padhegi. Mein baut mahinat karungi. Kyunki I will not let anyone else dub for me. Thank you. Very good, Vidya. Sorry. Last question. Last question. Here, here, Vidya. Here, here. Hi. Thank you. Hi. I actually wanted to ask a question. How do you actually prepare for any of the roles? And also, where can all the characters want to go to the company? Thank you, because there's a compliment in there. I don't really know. There's no… I'm not a trained actor. There's no method or anything. I just read the script. I sit with the director, sometimes the writer, try to understand. If there's any research that's required or if I need to acquire some skills, I do. But beyond that, I think it's just instinct. It's probably just that. And courage comes from greed. Pure greed. I'm just a very, very greedy actor. Vidya, one last question. Thank you. Vidya, there was a rift between you and Siddharth regarding Kangana. Would you like to share something about it? Since you're telling me, there must have been because I'm not aware. You submitted Kangana. Good one. Anything related to this movie and… I guess that was the last question. Yeah, yeah. Thank you very, very much. Vidya, one last question. Yeah. Hi, I'm Monica from Bollywood Nazar. Hi. As you said, you have seen many Marathi movies. So which is your favourite… I'm… Sorry. Okay. Which is your favourite movie? And apart from Mangesh Desai, with which actor you would like to work with? Um… I actually loved Katyaar Karlzad Ghusli. What a fact. And… I love the music. I love the performances. Subodh… Seems… I love Serath. Serath, I'm watching today. If the programme is finished at the time, then I'm watching Serath. Because I was outside shooting for Quehani 2. I'm not telling you in which theatre. And not with which theatre. But thank you all very, very much. And all the best to all of us. Thank you. And thank you. Thank you. This has been a wonderful afternoon. Thank you. Alla re Alla. Bhagwan Alla. What a mother! What a mother! Aani. Sorry. Aani. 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 Gayiraew wildg Safety pig youtube community. Aani AfGAid Canada. Aani I. Aani. Aani Asah. Aani Carmel. Aani you later. Aani asah snafu. Aani. Aani. Aani NASH. And if you have held your attention to work please थांक्यू विद्या जी थांक्यू प्लीज मंगेश से प्रशन विचार है चास्टिल तुम्ही विचार हूं शक्ता कर दो कर दो